हेलो दोस्तों तो दोस्तों इस वीडियो में देख सकते हो एक एक्सकावेटर है और देखिए वो एक्सकावेटर क्या करता है, concrete को ब्लॉक है ना, उसको देखिए डाल रहा है। देखिए concrete का ब्लॉक इस मशीन में डाल रहा है। दोस्तों इस मशीन का नाम है concrete crusher machine. दोस्तों देखिए ये मशीन का काम क्या है, ये एक्सकावेटर क्यों इस concrete को इसमें डाल रहे हैं, concrete का ब्लॉक है, बहुत पुराना concrete का ब्लॉक है, इसमें क्यों डाला है दोस्तों। तो आइए आपको हम संक्षिप्त से समझाते हैं, अच्छे से समझाते हैं। देखिए दोस्तों, जब आप हमारा घर पुराना हो जाता है पचास साल साठ साल, तो आप क्या करते हैं, वो घर तो पुराना हो गया, आप उसे चाहते हैं हम तोड़ दें और वहाँ पे नया घर बनाए। तो दोस्तों वो घर तोड़ देते हैं, उसमें जितना सारा concrete होता है आप समझते वो concrete तो वेस्ट हो गया, इसका कोई काम ही नहीं है क्योंकि बहुत पुराना concrete हो चुका है। तो दोस्तों हाँ, तो आप उस concrete को यूज कर सकते हो क्योंकि एक इंजीनियर ने डिजाइन किया है, वो मशीन का नाम है concrete crusher machine. ये जो मशीन देख रहे हो इसका नाम है concrete crusher machine. इसमें क्या होता है, जो concrete होता है हमारा अलग अलग ब्लॉक होता है, उसमें देखिए किस तरह से ग्रीडिंग कर रहा है कि पीस रहा है और एग्रीगेट का अलग अलग साइज में टुकड़िया रहा है दोस्तों। ठीक है, आप देख सकते हो इस मशीन में देखिए ब्रिक जितना सारा आप concrete का ब्लॉक देखते हैं ये सारे को इसमें देखिए एक बेल्ट के थ्रू क्या करता है, सेपरेट करता है। इसमें अलग अलग छोटे छोटे पीस करके क्या करता है, जो एग्रीगेट का हमारा जो साइज होता है वो इसी तरह जो एग्रीगेट हमारा जो concrete में यूज किया हुआ है वो उसी एग्रीगेट को क्या करता है और सैंड को क्या करता है, सेपरेट करता है। देख सकते हैं, देखिए एक एग्रीगेट के साइज में ये आ गया दोस्तों। ठीक है, और इसमें ग्रेविटी बेल्ट होता है, देखिए वहाँ पे बेल्ट दिया है, उसके थ्रू क्या होता है, लार्जर जो हमारा एग्रीगेट होता है वो अलग साइज में चला जाता है, अलग डायरेक्शन में जाता है, और स्मॉल एग्रीगेट है वो अलग डायरेक्शन में जाता है। देखिए आप देख सकते हो यहाँ पे क्रॉसर के बेल्ट के थ्रू क्या करता है, डिफरेंस एग्रीगेट डिफरेंस डायरेक्शन में जा रही है दोस्तों, देख सकते हो। ठीक है दोस्तों, तो देखिए इसी तरह से हमारा ये काम करता है दोस्तों। देखिए यहाँ पे है वो सैंड है, आपको दिख रहा है वो सारा सैंड है। ठीक है दोस्तों, वो सैंड कलेक्शन हो, हो गया है। और देखिए यहाँ पे ये जो आ रहा है ये अलग, ये कोर्स एग्रीगेट है दोस्तों। तो इस तरह से सैंड और कोर्स एग्रीगेट को छुटिया सकते हैं और इसको फर्दर यूज में ला सकते हैं। और देखिए इसमें जाली है, जाली देने से क्या फ़ायदा है, देखिए इस बेल्ट में जाली दिया है ताकि हमारा जो एग्रीगेट का जो अलग अलग साइज होता है ना, वो साइज को सेपरेट कर सके और फर्दर कंस्ट्रक्शन पर्पज़ के लिए यूज कर सकते हैं। ठीक है, देखिए इसमें क्रॉसर बेल्ट लगा है, जैसे मैं बोला था इसमें क्रॉसर बेल्ट है और ये क्रॉसर बेल्ट क्या करता है, अलग अलग साइज पार्टिकल को अलग अलग ग्रेविटी के थ्रू क्या करता है, उसको सेपरेट करता है दोस्तों। ठीक है, और ये देखिए इससे थोड़ा मिही पार्टिकल यानी कि बहुत मिही मिही है, ये सैंड जैसे पार्टिकल देखिए देख सकते हो, तो इसको अलग डायरेक्शन में जाता है। तो इसी तरह से काम करता है दोस्तों। ठीक है, I hope आपको समझ में आ गया होगा।